नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं दी एच एफ एफ अड्डा, मैं हूं आपके साथ हेमंत। खबर रोहित सरदाना की उस मौत को लेकर जिसके बाद अब 24 घंटे बाद social media पर एक हैशटैग धड़ल्ले से वायरल हो रहा है और टॉप पर Trend भी कर रहा है। यह हैशटैग है justice for rohit sardana। अब जब इस हैशटैग पर हमारी नजर पड़ी तो हमें लगा कि अचानक 24 घंटे के बाद रोहित सरदाना की मौत को लेकर आखिर ऐसी कौन सी शंका है जो लोगों के मन में लगातार खड़ी हो रही है, जिसकी वजह से लगातार social media पर यह हैशटैग Trend कर रहा है। जब हमने इसे जांचने की कोशिश की तो हमको यह मालूम चला कि इसके पीछे लोगों को शक हो रहा है कि रोहित सरदाना की मौत के पीछे कोई बड़ी लापरवाही, किसी बड़ी लापरवाही की वजह से उनकी जान गई है। यही वजह है कि लोग अब ये चाहते हैं कि रोहित सरदाना की मौत की जांच सीबीआई करे। लेकिन इसका आधार क्या होगा, किस बात को लेकर लोगों को यह शक हो रहा है, आशंकाएं ऐसी क्यों पैदा हो रही हैं? दरअसल इसके आधार के पीछे एक बड़ी वजह है। एक बड़ी वजह है कि पत्रकार हैं जितेंद्र शर्मा। बताया जाता है कि इन्होंने ही सबसे पहले इस बात की जानकारी मीडिया में दी थी कि रोहित सरदाना इस दुनिया से अलविदा कह गए। और इसी ही को लेकर जब जितेंद्र शर्मा के ट्विटर को खंगाला गया तो कुछ दिन पहले के रोहित सरदाना को लेकर तो नहीं, लेकिन रेमडेसिविर वैक्सीन को लेकर जितेंद्र शर्मा ने खोजबीन करते हुए एक ट्वीट किया था, जिसमें लगातार वो ये मांग कर रहे थे कि किसी की जिंदगी को बचाना है, वो खतरे में है और उन्हें रेमडेसिविर वैक्सीन की बेहद ज्यादा जरूरत है। और उनके इस ट्वीट को लोगों ने खंगाल कर social media पर बिल्कुल वायरल कर दिया है। लगातार इसे शेयर किया जा रहा है इस दावे के साथ, इस आशंका के साथ कि कहीं ये रेमडेसिविर वैक्सीन रोहित सरदाना के लिए तो नहीं बनाई। और शायद इसी शक के आधार पर लोग अब रोहित सरदाना के लिए इंसाफ की मांग कर रहे हैं। लोगों का ये कह देना है कि अगर रेमडेसिविर वैक्सीन को लेकर किसी की आम आदमी की जान जाती तो ये बात आम ही रहती, लेकिन किसी खास शख्सियत की जान गई है, इसलिए बहुत बड़ी बात है। दरअसल मामला उस राज्य का है जहां पर बीजेपी की सरकार है। थोड़ा गंभीर ये मामला हो चला है। शायद यही वजह है कि रेमडेसिविर को लेकर और रोहित सरदाना की मौत को लेकर लोग अब इन दोनों तारों को जोड़ने की कोशिश में जुटे हैं। लगातार social media पर दोस्तों रोहित सरदाना की मौत के पीछे किसी बड़ी लापरवाही की ओर इशारा किया जा रहा है, एक बड़ी लापरवाही को वजह बताया जा रहा है। मांग की जा रही है कि रोहित सरदाना की मौत की जांच होनी चाहिए। हम आपको बता दें कि रोहित सरदाना की मौत की जांच को लेकर कई नेता जुड़ गए। हरिनगर से बीजेपी के विधायक हैं तेजिंदर सिंह बग्गा, उन्होंने ट्वीट किया, रोहित सरदाना के लिए इंसाफ की मांग कर दी। दिल्ली से हरिनगर से विधायक हैं, उन्होंने लिखा है कि रोहित सरदाना भाई को वो इंजेक्शन लगाया गया जो उसको सूट नहीं करता था। इलाज के वक्त कोई सीनियर डॉक्टर वहां पर था ही नहीं। ये लापरवाही है या फिर कुछ और, इसकी जांच होनी चाहिए। उधर लोगों का ये मानना है कि रोहित सरदाना ने खुद इस बात की जानकारी ट्वीट कर कर दी थी। उन्होंने 24 अप्रैल को दोस्तों ट्वीट किया था। उस ट्वीट में उन्होंने क्या लिखा था वो हम आपको बताते हैं। एक हफ्ते पहले बुखार और फिर बाकी के लक्षण आने के बाद टेस्ट करवाया गया तो आरटीपीसीआर नेगेटिव आया, लेकिन सिटी स्कैन से कोविड की पुष्टि हो गई। अभी हालत पहले से बेहतर है। आप सभी अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रखें। और रोहित सरदाना की इसी ट्वीट को आधार लोगों ने बना लिया है और लोग इसी को आधार बनाते हुए ये कह रहे हैं कि यहाँ पर इतनी बड़ी चूक है तो फिर जब वो अस्पताल पहुंचे होंगे तो लापरवाही में कितना बड़ा झोल हुआ होगा, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। ऐसे में अचानक क्या हुआ कि वेंटिलेटर से सीधे उनकी मौत हो गई? क्या इसमें ऑक्सीजन की भी कोई कमी का रोल है? क्या कुछ इसमें है, हम नहीं कह सकते, लेकिन social media पर लोग ज़रूर इस मुद्दे को उठाकर लगातार मांग कर रहे हैं, hashtag justice for rohit sardana. आपको इस खबर पर क्या लगता है, आपकी इस पर क्या राय है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और अगर आपको कोई मैसेज देना है तो ज़रूर बताएं कि रोहित सरदाना जैसे शख्सियत को लेकर क्या एक बड़ी लापरवाही हुई है।